नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड एक साथ सरकार चला रहे हैं और अब केंद्र की मोदी सरकार को घेरने के लिए 23 जून को नीतीश कुमार देश के तमाम विपक्षी दलों की patna में बैठक भी बुला रहे हैं। इन सब के बीच केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी ने तमिलनाडु में एक बड़ी छापेमारी की है और तमिलनाडु के बिजली मंत्री सेंथिल को गिरफ्तार कर लिया गया है। और इन सब के बीच अब विपक्षी एकता की कवायद में जुटे नीतीश कुमार और लालू यादव की पार्टी ने एक साथ इस मामले को लेकर के केंद्र की मोदी सरकार को एक बार फिर से घेरा है और इस पूरी की पूरी कार्रवाई को प्रतिशोध की राजनीति में केंद्रीय जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कहा है। यानी कि जिस प्रकार से Bihar में नौकरी के बदले जमीन घोटाले में फंसे लालू यादव पर जब जब पिछले कुछ दिनों से लगा केंद्रीय जांच एजेंसियों ने अपना शिकंजा कसा है, तब तब चाहे जनता दल यूनाइटेड हो या राष्ट्रीय जनता दल हो, उसने इसे केंद्रीय जांच एजेंसियों का प्रतिशोध कहा। तो इसी तरीके से अब जब तमिलनाडु में भी समान जो लालू यादव जिस प्रकार के घोटाले में फंसे हुए हैं, उसी प्रकार से कैश फॉर जॉब मामले में फंसे हुए तमिलनाडु के बिजली मंत्री सेंथिल पर भी जब अब केंद्रीय जांच एजेंसियों ने शिकंजा कसा है, तो इस मामले को लेकर के भी एक साथ लालू यादव और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh दोनों ने मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और उन पर मोदी जो सरकार है केंद्र में, उस पर केंद्रीय जांच एजेंसियों के दुरुपयोग को लेकर के एक बार फिर से कहा है कि तमाम विपक्षी दलों को इससे बड़े सावधान होने की आवश्यकता है और यह सिलसिला 23 जून तक चलता रहेगा, यानी कि जब patna में विपक्ष की बैठक होगी। दरअसल तमिलनाडु के बिजली मंत्री वी सेंथिल बालाजी को कैश फॉर जॉब घोटाले में गिरफ्तार किया गया है। पिछले महीने ही सुप्रीम कोर्ट ने पुलिस और एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी कि ईडी को जांच की अनुमति दी थी। इसके बाद धन शोधन वितरण अधिनियम के प्रावधानों के तहत तमिलनाडु के बिजली मंत्री के घर पे छापेमारी हुई और अब उनके गिरफ्तारी भी हो चुकी है। सेंथिल के अब करीबियों के यहाँ भी इस मामले में छापेमारी हुई है और कई जरूरी सबूत भी केंद्रीय एजेंसियों ने जुटाए हैं। इन सब के बीच अब तमिलनाडु के मंत्री को Bihar के राष्ट्रीय जनता दल के प्रमुख लालू यादव और जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh का साथ मिला है। दोनों ने एक साथ केंद्र सरकार पर हमला बोला है। लालू यादव ने ट्वीट करके तमिलनाडु में हुई केंद्र ईडी की कार्रवाई को केंद्र सरकार के प्रतिशोध की राजनीति करार दिया है। उन्होंने लिखा है कि तमिलनाडु के मंत्री थिरु सेंथिल बालाजी के खिलाफ केंद्र सरकार और उसकी एजेंसियों द्वारा प्रतिशोध की इस कार्रवाई को देखकर न तो चौंकाने वाली कोई घटना है, न तो आश्चर्यचकित करती है, बल्कि वर्ष 2024 के आम चुनाव तक यह सिलसिला जारी रहेगा। कोई गलती नहीं करना है, हम लड़ेंगे और जीतेंगे। हम पूरी एकजुटता के साथ तमिलनाडु की एम के स्टालिन सरकार और थिरु एम बालाजी के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं। इसी तरीके से जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh ने भी तमिलनाडु के एम के स्टालिन सरकार को अपनी अपना नैतिक समर्थन दिया है और Lalan Singh ने कहा है कि ईडी ने तमिलनाडु में तिरुवी सेंथिल बालाजी के घर पर छापा मारा है, जो 23 जून को patna में श्री नीतीश कुमार जी की, के द्वारा बुलाई गई सभी विपक्षी पार्टियों की बैठक प्रतिक्रिया है। भाजपा सरकार राज्यों में विपक्षी दलों के नेतृत्व वाली सरकारों को बदनाम करने के लिए विपक्षी दलों के खिलाफ संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग कर रही है। तेईस जून से पहले विपक्षी नेताओं के खिलाफ इस तरह की कार्रवाई की उम्मीद बहुत अधिक है। जदयू माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार द्वारा इस तरह की मनमानी और दुर्भाग्यपूर्ण कार्रवाई की कड़ी निंदा करता है। यानी कि तमिलनाडु में जो अब केंद्रीय जांच एजेंसियों की कार्रवाई हुई है, तो इसी बहाने एक बार फिर से राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड दोनों को पीएम मोदी और केंद्र की एनडीए जो सरकार है उसके ऊपर हमलावर होने का एक बड़ा मौका मिला है। और जिस प्रकार से लालू यादव के खिलाफ जब जब जांच एजेंसियों के द्वारा कार्रवाई की जाती है तब तब इसे प्रतिशोध की राजनीति करार दिया जाता है। अब कुछ उसी तर्ज पर जब तमिलनाडु में वहां के बिजली मंत्री के खिलाफ कार्रवाई हुई है तो इसे भी केंद्रीय जांच एजेंसियों का दुरुपयोग और राजनीति के लिए इन एजेंसियों का सत्य का राज्य सरकारों के खिलाफ दुरुपयोग करार दिया गया है। अब देखना महत्वपूर्ण होगा कि जिन बातों को राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड की ओर से बार-बार मोदी सरकार को लेकर के कही जा रही है, उसके बाद आगे आने वाले समय में जो विपक्षी दलों की बैठक होगी, क्या उस बैठक में डीएमके की ओर से स्टालिन आते हैं या नहीं आते हैं, क्योंकि अभी तक स्टालिन के आने को लेकर के फिलहाल कोई आम सहमति नहीं होने की बात कही जा रही है। अब इसके बाद आगे आने वाले दिनों में क्या होता है हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहे News4Nation पे।